हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं nayyar shaikh from blog tour dot com और आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने wordpress website को सिक्योर कर सकते हैं हैकर्स से और डिफरेंट अटैक से। बिकॉज wordpress एक बहुत ही फेमस सॉफ्टवेयर है, सो इसका मतलब ये है कि बिकॉज ये फेमस है, बहुत ज़्यादा यूज्ड है, बहुत ही पॉपुलर है, तो इस पर अटैक्स भी बहुत ज़्यादा होते हैं और इसको अटैक करना भी बहुत आसान है। wordpress website को हैक करना, उसे अटैक करना, उसके फाइल्स को चेंज करना एक हैकर के लिए बहुत ही आसान है as compare to some other website. वो इसलिए होता है बिकॉज ज़्यादातर लोग जो wordpress website बनाते हैं उनको इतना खास टेक्निकल नॉलेज नहीं होता है और वो अपने पैसे बचाने के लिए wordpress पे website बनाते हैं, जो बहुत ही अच्छा है। मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ। मैं खुद अपने क्लाइंट्स के website wordpress पे बनाता हूँ और लोगों को भी रिकमेंड करता हूँ कि wordpress पे बनाए, ज़्यादा बेटर है आज के टाइम पे। कल अगर नया सोल्यूशन आएगा इससे बेटर, सो हम वो यूज़ कर सकते हैं, बट आज सबसे बेटर सोल्यूशन ये है। बट जो एक लूप होल इसका रह गया है, इसका सिक्योरिटी इश्यूज़, आज हम उस इश्यूज़ को इस वीडियो में रिजॉल्व करेंगे, उस सबको इश्यूज़ को सॉल्व करेंगे और देखेंगे कैसे हम अपने website को सिक्योर बना सकते हैं ताकि बहुत ही डिफ़िकल्ट हो जाए किसी हैकर के लिए या फिर किसी अटैकर के लिए या फिर इनफैक्ट किसी स्पैमर के लिए हमारे website को अटैक करना। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप मेरे चैनल पे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आपको जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए सो आप ज़रूर लाइक करें और अगर आपको कुछ भी डाउट हो, कुछ भी क्वेश्चन हो, आप मुझसे कमेंट सेक्शन में नीचे पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा आपका जवाब देने की। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने डैशबोर्ड पे आना है। अगर आपको नहीं पता आपके wordpress के डैशबोर्ड पे कैसे जाते हैं, सिंपली अपना website नेम टाइप करें, उसके बाद फॉरवर्ड स्लैश और डब्ल्यू पी हाइफन एडमिन टाइप करें, जैसा कि आप यहाँ पर इस लिंक में देख सकते हैं। उसके बाद हमें एक नया प्लगइन इंस्टॉल करना है जो हमें इस चीज़ को करने में हेल्प करेगा। सो लेफ्ट हैंड साइड में आपको प्लगइन्स दिखेगा, उस पर हावर करके ऐड न्यू करें और यहाँ पर आपको ithemes security टाइप की है या फिर सिंपली आई थीम्स टाइप करें और इस प्लगइन को इंस्टॉल कर लिया, ithemes security. आप देख सकते हैं अराउंड नाइन लैक्स वेबसाइट्स या फिर नौ लाख website एट प्रेजेंट इस थीम को, इस प्लगइन को अपने website पे यूज़ कर रहे हैं अपना website सिक्योर करने के लिए। सो चलिए इसे इंस्टॉल करते हैं। सो इसके लिए इंस्टॉल नाउ बटन पे क्लिक कर दें, फिर इसे एक्टिवेट कर दें। ओके, जब आप इसे इंस्टॉल और एक्टिवेट कर देंगे तो आपको लेफ्ट हैंड साइड में एक नया ऑप्शन मिलेगा सिक्योरिटी का। सिंपली उस पर क्लिक करें। सबसे पहले ये आपको एक सिक्योरिटी चेक के लिए पूछेगा। सो सिंपल इस बटन पे क्लिक करें सिक्योर साइट पे। आप देखेंगे ज़्यादातर आपको ग्रीन साइंस आएंगे, सिर्फ यहाँ पर आपको एक येलो साइन आया। यहाँ पर आपको अपना ईमेल एड्रेस डालना है और activate network brute force protection पे क्लिक करना है।
आप अभी देखेंगे ये भी ग्रीन हो गया। आप अगर फर्स्ट टाइम ये कर रहे हैं तो हो सकता है आपका ये ग्रीन ना हो। फर्स्ट आपको जो भी आप यहाँ ईमेल एड्रेस एंटर करेंगे वहाँ पर एक एपीआई की आएगा, आपको वो कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करना होगा। उसके बाद ये ग्रीन एक्टिवेट हो जाएगा। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो चलिए अभी इसे क्लोज़ कर देते हैं। अभी आप देखेंगे यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हैं जो हमें हेल्प करेंगे हमारे website को सिक्योर करने में। हमने सिक्योरिटी चेक देख लिया है, चलिए अभी देखते हैं ग्लोबल सेटिंग्स क्या है। सो कॉन्फ़िगर सेटिंग्स पे क्लिक करें। अभी आ, क्या आप अलाउ करना चाहते हैं इस प्लगइन को आपके डब्ल्यू पी कॉन्फ़िग और एच टी एक्सेस फाइल पे कुछ एडिट करने में। सो हमें येस करना है, इसे अलाउ करना है ताकि कुछ भी जो सिक्योरिटी इश्यूज है ये उस इन पेजेस को एडिट करके उसे रिजॉल्व कर सके। और जब भी कोई होस्ट यानी कोई भी आपके website पे अटैक करना चाहे सो ये प्लगइन उसे लॉक आउट कर देगा, यानी कि वो अटैकर आपके website को नहीं देख पाएगा। उसकी जगह उसको एक एरर मैसेज मिलेगा। तो आप क्या चाहते हैं वो एरर मैसेज में जो भी आप टाइप करना चाहते हैं यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। आप इन कीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं, एच वन एच टू ये सब एच टी एम एल कीज़ का भी यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद lock user lockout message है। जब भी एक बंदा, एक यूज़र, एक आईपी एड्रेस आपके website पे अटैक करने की, हैक करने की कोशिश करेगा, सो उस और जब ये प्लगइन उसे देख लेगा, उसे लॉकआउट कर देगा, तो उस टाइम आप उसे क्या मैसेज स्क्रीन पे डिस्प्ले करना चाहते हैं, सो आपको वो मैसेज यहाँ पर टाइप करना है। और सिमिलरली कम्युनिटी लॉकआउट मैसेज पे क्या मैसेज टाइप करना चाहते हैं इस पर आपको यहाँ पर टाइप करना है। अभी आपको यहाँ पर इसे इनेबल करना है ब्लैक लिस्ट रिपीट ऑफेंडर को। इसका मतलब ये है कि अगर कोई बंदा रिपीटेडली हमारे website पे बार बार हमारे website पे अटैक करने की कोशिश करे तो हम उस बंदे को या फिर उस बंदे के कंप्यूटर के आईपी एड्रेस को या फिर उसके नेटवर्क आईपी एड्रेस को ब्लॉक कर देंगे, ब्लैक लिस्ट कर देंगे, जिससे वो हमारे website को विजिट ना कर सके। फिर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, black list threshold, black list look back period, black list period और लॉकआउट पीरियड। अब ये तीन ऑप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ बिकॉज ये तीनों इंटर रिलेटेड भी है। सपोज एक बंदा बार बार आपके website को अटैक करना चाह रहा है, सो फर्स्ट टाइम हम उसे लॉकआउट कर देंगे पंद्रह मिनट के लिए, मतलब पंद्रह मिनट तक वो आपके website पे कुछ नहीं देख सकता, आपका website उसे ब्लैंक दिखेगा। फिर पंद्रह मिनट बाद वो आपके website को देख सकता है। फिर हम इसे फिर से अगर उसने लॉकआउट फिर से उसने अटैक करने की कोशिश की, फिर वो पंद्रह मिनट के लिए लॉकआउट हो जाएगा। फिर पंद्रह मिनट बाद अगर उसने अटैक करने की कोशिश की तो थर्ड टाइम लॉकआउट हो जाएगा। और अगर वो थर्ड टाइम लॉकआउट हो गया, जैसा कि आप यहाँ दे सकते हैं थ्री लॉकआउट जो हमने थ्रेशोल्ड रखा है, अगर तीन बार वो बंदा लॉकआउट हुआ तो वो ब्लैक लिस्ट में ऐड हो जाएगा और सात दिन तक हम उसे ब्लैक लिस्ट में रख सकते हैं, मतलब सात दिन तक अभी वो आपका website नहीं देख सकता। अगर आप यहाँ कुछ नंबर्स को चेंज करना चाहते हैं, अगर ब्लैक लिस्ट पीरियड को इंक्रीज डिक्रीज करना चाहते हैं, आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद है लॉकआउट वाइट लिस्ट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको सिंपली ये बटन पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपका आईपी एड्रेस यहाँ पर आ जाएगा। आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप अपना आईपी एड्रेस वाइट लिस्ट कर दें ताकि गलती से कभी आप लॉकआउट ना हो जाए और आप अपना ही website नहीं देख सके और एक्सेस नहीं कर सके। सो ये अब बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और अगर आप अपना website दो तीन जगह से ऑपरेट करते हैं, सपोज आपके ऑफिस से, आपके घर से, आपके बिजनेस प्लेस से, तो आप वो तीनों जगह जाके वो तीनों कंप्यूटर से इस बटन पे क्लिक कर सकते हैं और आपका तीनों आईपी एड्रेस यहाँ पर एंटर हो जाएगा ताकि वो कंप्यूटर्स कभी लॉकआउट ना हो। उसके बाद उतना खास सेटिंग्स नहीं है, सिंपल आप सेव सेटिंग्स पे क्लिक कर दें। उसके बाद नोटिफिकेशन सेंटर है कि क्या जब भी आप कुछ हो तो आपको किस ईमेल एड्रेस पे नोटिफिकेशन चाहिए, सो आप अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पर डाल दें। ओके, और डेटाबेस बैकअप आपके इस ईमेल एड्रेस पे भेज दिया जाएगा ताकि अगर आपके website पे इतना सिक्योरिटी के बाद भी कोई अटैक कर दे तो आप वो डेटाबेस बैकअप को फिर से रिस्टोर करके अपने website को नॉर्मल बना दे। और सिक्योरिटी डाइजेस्ट को मेक श्योर ये इनेबल्ड हो और आप इसका सब्जेक्ट चेंज कर सकते हैं। बेसिकली इससे क्या होगा कि आपको हर रोज़ या फिर हर वीक जैसा कि आप यहाँ पर सेटिंग करना चाहे, शेड्यूल करना चाहे, सो डेली का अगर आप शेड्यूल करेंगे तो हर रोज़ आपको एक ईमेल मिलेगा जो एक समरी होगा जिसे सिक्योरिटी डाइजेस्ट कहते हैं। उस समरी में आपको बताएगा कि आज आपके website पे तीन लोगों ने अटैक करने की कोशिश की, उसको लॉकआउट कर दिया गया है, उसका आईपी एड्रेस ये है। सो बेसिकली ये सब नोटिफिकेशन सेंटर्स है, नोटिफिकेशन सेटिंग्स है। ओके, सो जब भी कोई साइट लॉकआउट हो, जब भी आप कोई बंदा लॉकआउट हो तो क्या आप चाहते हैं कि आपको उस ईमेल के थ्रू उसके बारे में इन्फॉर्म किया जाए? अगर आप हाँ है तो आप इसे टिक मार्क करके सेव सेटिंग्स कर सकते हैं। उसके बाद 404 डिटेक्शन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे इनेबल कर दे और कॉन्फ़िगर सेटिंग्स कर दे। अभी अगर आप यहाँ देखेंगे तो जो हमने ग्लोबल सेटिंग्स में किया था वो सेटिंग्स यहाँ पर एनेबल्ड है। Number of lockout before permanent ban three and number number of days how how many lockout should be remembered seven है। अभी यहाँ पर एक नया ऑप्शन है। बहुत बार क्या होता है कि लोग आपके website पे कुछ फाइल ढूंढने की कोशिश करते हैं जिसको वो चेंज कर सके, आपके website पे अटैक कर सके। सो, जब बार बार वो चेंज आप वो फाइल ढूंढने की कोशिश करेंगे, अगर उनको फाइल नहीं मिलेगा सो उनको नॉट फाउंड 404 का पेज मिलेगा, जो जब भी कोई आपके website पे कुछ ढूंढे उसे ना मिले तो उसको 404 पेज मिलता है, नॉट फाउंड पेज. सो हमको एक यहाँ पर आप एरर थ्रेशोल्ड में 5 कर सकते हैं और मिनट्स टू रिमेंबर 404 एरर को आप थर्टी मिनट्स कर सकते हैं। अभी इससे क्या होगा, सपोज़ अगर थर्टी मिनट्स के अंदर, आधे घंटे के अंदर बंदे को पाँच फोर ज़ीरो फोर एरर पेज मिले, या फिर आप इसे दस सेट कर सकते हैं, दस फोर ज़ीरो फोर एरर पेज मिले, नॉट फाउंड पेज मिले, तो बंदे को हम लॉकआउट कर देंगे। ये इसलिए कि बहुत हाई चांसेस है कि शायद वो बंदा कोई फाइल ढूंढ रहा था आपके website पे अटैक करने के लिए। अभी यहाँ पर कुछ फाइल्स है जो हम वाइट लिस्ट करें हैं, बिकॉज जैसे कि आपकी गूगल एनालिटिक्स और कुछ योस्ट एस ई ओ, ये सब फाइल्स को इस्तेमाल करते हैं, सो हम इसे वाइट लिस्ट कर देते हैं। और ये मीडिया फाइल्स जैसा कि JPEG, P N G, G GIF file, इसको भी हम वाइट लिस्ट या फिर इग्नोर कर देते हैं बिकॉज ये सब पे कोई ख़ास डेंजर नहीं है। सो सेव सेटिंग्स पे क्लिक कर दें। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है अवे मोड, इसे आप इनेबल कर सकते हैं और कॉन्फ़िगर सेटिंग्स कर सकते हैं। अभी ये ऑप्शन भी कुछ लोगों के लिए बहुत यूज़फुल हो सकता है। फॉर एग्जांपल, अगर मुझे पता है कि मैं रात को बारह बजे सो जाता हूँ और सुबह आठ बजे उठता हूँ और वो टाइम तक मैं कभी अपना website ओपन नहीं करता हूँ, डैशबोर्ड ओपन नहीं करता हूँ, इसे डैशबोर्ड बोलते हैं, जो आपका एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर होता है जहाँ से अपने website को कंट्रोल करते हैं आप। सो सपोज़ मुझे पता है वो सात आठ घंटे तक मैं रात को सोता होता हूँ और ये सब चीज़ें नहीं करता हूँ। सो आप डेली का सेटअप सेटअप कर सकते हैं और वो टाइम सपोज़ बारह बजे ए एम से सेवन एट ए एम तक सेलेक्ट कर सकते हैं। सो ये टाइम तक कोई भी आपके डैशबोर्ड को विजिट नहीं कर सकेगा। या फिर एक दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है, फिर एक दूसरा सिनेरियो ये हो सकता है, सपोज़ आप एक हफ्ते के लिए कहीं वेकेशन पे जा रहे हैं, सो आप इसे नो वन टाइम के लिए करके और वो date from date to date डाल के फ्रॉम टाइम टू टाइम डाल सकते हैं, जिससे आपका website उस टाइम तक लॉकआउट रहेगा। कोई भी आपके website को तो हर कोई विजिट कर सकता है, फाइल्स देख सकता है, पोस्ट पढ़ सकता है, बट डैशबोर्ड को कोई विजिट नहीं कर सकता वो टाइम के लिए। सो अगर आप चाहिए तो आप सेव सेटिंग्स पे क्लिक कर सकते हैं। मैं इसे डिसेबल कर देता हूँ। बैंड यूजर्स का सेटिंग है, चलिए इसे कॉन्फ़िगर करते हैं। कॉन्फ़िगर सेटिंग्स पे क्लिक करें और इसे इनेबल कर दे। डिफ़ॉल्ट ब्लैक लिस्ट पे enable hack repair dot com black list feature. So ये एक website है हैक रिपेयर्स डॉट कॉम, इनके पास एक लिस्ट है पूरी ब्लैक लिस्ट आईपी एड्रेस की। सो हम चाहते हैं कि यार वो लिस्ट तो हमें भी दे दे, ताकि वो लिस्ट में से अगर कोई आईपी एड्रेस हमारे website पे भी अटैक करना चाहे सो हमें पहले ही पता चल जाए और हम पहले ही उसे लॉकआउट कर दें। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। अगेन आप सेव सेटिंग्स कर दें, उसके बाद डेटाबेस बैकअप इस पर कॉन्फ़िगर सेटिंग करें। अब यहाँ पर आपको डेटाबेस बैकअप कहाँ चाहिए, आपके ईमेल पे चाहिए तो ईमेल सेलेक्ट कर सकते हैं। और बैकअप्स टू रिटेन, सो अगर आप सपोज़ यहाँ थ्री टाइप करेंगे सो आपको तीन दिन का बैकअप आपके पास अवेलेबल रहेगा। अगर आप पाँच टाइप करेंगे तो आपके पास पाँच दिन का बैकअप अवेलेबल रहेगा। और इसका मतलब ये ये बेसिकली ईमेल के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, ये उस टाइम इंपॉर्टेंट है जब आप इसे लोकली सेव करना चाहेंगे, जो मैं नहीं रेकमेंड करता हूँ।
मैं सिंपली रिकमेंड करूँगा आपको ईमेल सेलेक्ट करके यहाँ पर ज़ीरो कर दे। उससे ये होगा कि हर रोज़ आपको एक डेटाबेस का बैकअप रोज़ रोज़ मिलता रहेगा। और उसके बाद कंप्रेस बैकअप फाइल्स, हाँ आपको इसे येस करना है बिकॉज आपको वो जो डेटाबेस का फाइल आ रहा है हमें वो जिप फाइल चाहिए, कंप्रेस्ड फाइल। ओके, सो ये सेटिंग्स करके सेव सेटिंग्स कर दे। उसके बाद है फाइल चेंज डिटेक्शन इनेबल करके आप इसे भी कॉन्फ़िगर सेटिंग्स कर सकते हैं। सो बेसिकली जब भी आपके website पे कोई भी फाइल में कुछ चेंजेस होंगे सो आपको एक ईमेल आ जाएगा कि आपके फाइल में कुछ चेंजेस हुए हैं। अगर आपने वो किया है तो आप you know relax हो सकते हैं, हाँ यार ये तो मैंने ही किया है। अगर किसी और ने किया है, आपने भी कुछ चेंजेस नहीं किए आपके website पे, सो आपको थोड़ा समझना पड़ेगा कि कोई मेरे website पे कुछ चेंज तो नहीं कर रहा है। सो ये उस टाइम यूज़फुल हो सकता है। सो इसे सेव सेटिंग कर दें आप। फाइल परमिशन पे शो डिटेल कर सकते हैं और यहाँ पर कुछ खास नहीं है सो इसे कैंसिल कर देते हैं। अभी दो सेटिंग्स भी यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, लोकल ब्रूट फोर्स और नेटवर्क ब्रूट फोर्स। पहले लोकल ब्रूट फोर्स देखते हैं, कॉन्फ़िगर सेटिंग पे क्लिक करें। अब यहाँ पर लॉगिन अटेम्प्ट्स है। सो बाय डिफ़ॉल्ट wordpress कोई लॉगिन अटेम्प्ट का थ्रेशोल्ड नहीं रखता है, यानी कोई लिमिट नहीं रखता है। कोई भी बंदा कोई भी wordpress website पे जाके हज़ार बार दस हज़ार बार लॉगिन अटेम्प्ट कर सकता है और उसको कुछ नहीं होगा। सो हमें ये सेटिंग्स को चेंज करना है, हमें लॉगिन का एक लिमिट रखना है। बिकॉज क्या हो सकता है कि कोई भी बंदा आपकी website पे आए, बहुत सारे यूज़र नेम पासवर्ड ट्राई करे और अल्टीमेटली हो सकता है कि वो आपके website पे विजिट कर जाए, आपके डैशबोर्ड पे कर जाए और आपकी website को थोड़ा नुकसान पहुंचा दे, अटैक कर दे। सो हम यहाँ पर एक लिमिट डाल देते हैं, max login attempt per host. So एक होस्ट पाँच बार लॉगिन अटेम्प्ट कर सकता है। Max max login attempts per user ten, minutes to remember bad login attempts five. मतलब ये कि अगर पाँच मिनट के अंदर एक किसी ने पाँच बैड लॉगिन अटेम्प्ट्स किए, यानी यूज़र नेम पासवर्ड गलत था, तो वो लॉकआउट हो जाएगा हमारे website से, हमारे website को नहीं देख पाएगा। ओके, सो अगर आप चाहते हैं कि इसको इंक्रीज़ करते हैं तो आप इन नंबर्स को इंक्रीज़ और डिक्रीज़ भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बॉटम में ऑटोमेटिकली बैन एडमिन यूज़र्स, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है बिकॉज जब भी कोई आपकी website पे आके आपकी you know dashboard पे कुछ चेंज करने की या फिर लॉगिन करने की कोशिश करे, सबसे पहले वो आपका यूज़र नेम में एडमिन टाइप करके कोशिश करेगा। सो जैसे ही कोई एडमिन टाइप करे हमें एक आइडिया हो जाता है, यार लग रहा है ये बंदा हमारे website पे कुछ अटैक करना चाह रहा है। सो हम you know इसे टिक मार्क कर सकते हैं। सो जब भी कोई यूज़र नेम में एडमिन टाइप करेगा तो इमीडिएटली लॉकआउट हो जाएगा। बट आपको एक चीज़ याद रखना है कि आप ये बेवकूफ़ी ना करें कि अपना यूज़र नेम एडमिन रखें ये, या फिर यूज़र नेम को यूज़र नेम रखें। यूज़र नेम थोड़ा डिफिकल्ट रखिए, थोड़ा अपर केस लोअर केस ये सब इस्तेमाल करें इसमें, वो ज़्यादा बेटर होगा। सेव सेटिंग कर दीजिए इसे। पासवर्ड रिक्वायरमेंट बेसिकली उतना इम्पॉर्टेंट नहीं है। ये इसलिए होता है कि आप अगर आप चाहते हैं कि स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रिक्वायरमेंट हो, सो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसे छोड़ सकते हैं। एस एस एल सर्टिफिकेट, अगर आपके website पे एस एस एल सर्टिफिकेट है, ये सिक्योर सॉकेट ग्रीन कलर का जो है, अगर आपके website पे ये है सो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आप छोड़ देंगे। तो चलिए इनेबल करते हैं, बिकॉज मेरे website पे ये सिक्योर सॉकेट है। कॉन्फ़िगर सेटिंग्स करते हैं और यहाँ पर इनेबल कर दें, सिंपली इनेबल करके सेव सेटिंग्स कर दें। सिस्टम ट्वीक्स को भी आप इनेबल कर सकते हैं, कॉन्फ़िगर सेटिंग्स कर सकते हैं और आप कुछ फाइल्स को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं कुछ नहीं करना चाहूँगा। ओके, सो यहाँ पर कुछ ये, ये चीज़ आप कर सकते हैं, P H P in upload, because आप कभी अपना P H P upload file, अगर आप ये करेंगे तो आप कोई भी P H P file upload नहीं कर सकते अपने website पर, ये आपको ध्यान रखना होगा। बट ये मुझे लगता है कि इम्पॉर्टेंट है, बिकॉज नॉर्मली मुझे नहीं लगता कोई भी आप में से अपने website पे क्यों P H P file upload करना चाहेगा, सो इसे डिसेबल कर दी। और बट जो अटैकर्स होते हैं वो कोशिश करते हैं आपके website पे P H P file attack कर दे, because P H P file attack करने से अगर उसमें कोई ऐसा स्क्रिप्ट होगा जो उनको कुछ एक्सेस देगा आपके website पे, सो उससे भी अटैक कर सकते हैं। थोड़ा टेक्निकल है ये वीडियो, मुझे पता है, अगर आपको कुछ समझ में नहीं आए तो I am sorry. Simply जो मैं टिक मार्क कर रहा हूँ आप भी टिक मार्क करें, मेरे स्टेप्स को follow करते रहे और आपका website सिक्योर हो जाएगा। उसके बाद wordpress सॉल्ट्स को कॉन्फ़िगर सेटिंग्स करके टिक मार्क कर दे, चेंज wordpress सॉल्ट्स करके और सेव सेटिंग्स कर दे, और कुछ नहीं करना है उसमें। जैसे आप ये करेंगे फिर से आपको लॉग इन करना पड़ेगा बिकॉज आपका सॉल्ट्स चेंज हो गया है। ओके, आई थिंक मैंने पास स्ट्रॉन्ग पासवर्ड को इनेबल कर दिया था, इसलिए मुझे स्ट्रॉन्ग पासवर्ड पूछ रहा है। ओके, सो मुझे नहीं करना चाहिए था इनेबल, बट चलिए अपडेट पासवर्ड कर देते हैं। फिर से ये परफॉर्मेंस सॉरी सिक्योरिटी पे क्लिक करते हैं और यहाँ पर uh, सब सेटिंग्स हो गए हैं। अभी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग बाकी है जो एडवांस में है, एडवांस पे क्लिक करें और यहाँ पर आपको हाइड बैक एंड मिलेगा। अभी ये इनेबल कर दे। ये क्यों इंपॉर्टेंट है सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ। अगर मैं एक नया अपना website, ये जो पहले यहाँ पे से कॉपी कर लेता हूँ अपने website का यूआरएल और न्यू इनकॉग्निटो विंडो में ओपन करता हूँ। सो यहाँ से न्यू इनकॉग्निटो विंडो ओपन करके website को पेस्ट करता हूँ। तो जब भी कोई आपके website पे आएगा, कोई भी अगर आप website पे जाएँ उसके बाद slash W P dash admin type करेंगे, सो आप इस पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे, यहाँ से लोग लॉग इन कर सकते हैं। सो हम क्या कर सकते हैं, हम इस पेज को हाइड कर सकते हैं ताकि कोई भी ये पेज को देख ही नहीं सके। अगर वो slash W P dash admin type करे सो उसे नॉट फाउंड का पेज मिले। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है, इससे भी आपका website काफ़ी सिक्योर हो सकता है। चलिए मैं आपको समझाता हूँ कैसे। पहले हम फिर से उस पेज पे आ जाते हैं।
इस पेज पे। अभी आपको यहाँ सबसे पहले ये टिक मार्क करना है enable hide back end feature, और उसके बाद लॉगिन स्लग को चेंज करना है। सो सपोज डब्ल्यू पी एडमिन के जगह आप क्या डालना चाहेंगे। सो सपोज मैं यहाँ पर अपना नाम डाल सकता हूँ, जो मैं आपको नहीं रिकमेंड करूँगा, बट ये ट्यूटोरियल पर्पसेस के लिए है, सो मैं डाल रहा हूँ। आप यहाँ पर कुछ ऐसा नाम के बाद कुछ नंबर वंबर डाल सकते हैं। ओके, सो मैं इधर सिर्फ नाम डाल रहा हूँ अपना, nayyar shaikh. ओके, और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सेव सेटिंग्स कर दें। अभी चलिए फिर से इनकॉग्निटो विंडो पे जाते हैं, इस पेज को पहले रिफ्रेश कर देते हैं। अभी मैं फिर से ट्राई करता हूँ स्लैश डब्ल्यू पी एडमिन। अभी आप देखेंगे कि आ, मुझे ये नॉट फाउंड पेज दिखा रहा है। अभी अगर मैं टाइप करूँगा स्लैश nayyar shaikh तो मैं इस पेज पे आ जाऊँगा। सो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है। ओके गाइस, सो इसके साथ हमारा सब सेटिंग्स कंप्लीट हो गया और इस ये सब सेटिंग्स करने के बाद आपका website बहुत ज़्यादा सिक्योर हो जाएगा पहले से। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आई होप ये वीडियो से आप बहुत कुछ नया सीखे होंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप मेरे चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा सकते हैं ताकि आपको नए नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और आप इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि मुझे और आपसे थोड़ी हिम्मत मिले और भी hindi वीडियोस बनाने की। और अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी सजेशन हो मेरे लिए, सो आप उसे कमेंट सेक्शन में नीचे डाल सकते हैं। Thanks a lot for watching guys, see you soon.